दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आप जो है अपने टिक्टाव अकाउंट पर एड वेबसाइट लिंक के आप्शन जो है आपको देखने को नहीं मिल रहा तो इस आप्शन को आप किस तरह से इनवेल कर सकते हैं तो आप यह मेरे वीडियो देखते रहे यहां पर आप सकते हैं मैं अपने टिक्टाव अकाउंट में लागिन हो उसके बाद यहां पर मैं क्लिक करता हूँ इडिट प्रोफाइल की आप्शन पर तो यहां पर आप सकते हैं यहां पर जो है बायो है और सोशल में आप सकते हैं इस्टाग्राम और यूट्यूब है ल इसके बाद एडिंग इन प्रेविजी की आप्शन पर क्लिक करना है ठीक है उसके बाद आपको पहले आप्शन अकाउट पर क्लिक करना है यहाँ पर आप दिसकते हैं तीसरी रंबर पर आप्शन है स्विच टू बिजनिस अकाउट इस आप्शन पर आपको क्लिक कर दिना है ठीक है यहां पर आपको next की option पर क्लिक करना है दुबारे next की option पर क्लिक करना है उसके बाद दुबारे next की option पर आपको क्लिक करना है ठीक है आपका account जो है यहां पर आप केटे करी दिख सकते हैं आपका account जो है किस केटे करी का है तो वो केटे करी आपको जो है select कर लिए ठीक ह यहां पर मैं personal blog को tick करता हूँ उसके बाद जो में next की option पर click करता हूँ यहां पर आपको email address देने हैं अगर आप email address देना चाहते हैं तो ठीक है नहीं तो आप इसको skip भी कर सकते हैं मैं यहां पर skip की option पर click करता हूँ ठीक है यहां पर यह मुझे दे रहे हैं registered business account trial ठीक है अगर मैं इसको इस वक्त visit करना चाहूँ तो ठीक है नहीं तो इसको किरास कर देता हूँ इस वक्त ठीक है अब जो है इस account को refresh करना है उसके बाद जो है मैं edit profile की option पर click करता हूँ तो यहां पर आप सकते हैं इसमें और options भी आ चुके हैं ठीक है क्योंकि मेरा जो टिक टॉक अकाउंट है पहरे personal था तो अब बिजनस में convert हो चुका है तो यहां पर आप देख सकते हैं website और यहां पर website aid करने की जहां पर option भी मिल चुकी है तो इस तरही के से जो है आप टॉक टॉक पर aid website link का option enable कर सकते हैं उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आई होगी बिलेंगे नेक्स टुडियो में अला आफिस